तो जी हा दोस्तो अब भी अपने फोन को कर सकते हो ट्रांस्प्लाइन जैसी कि आप लोग देखी सकते हो सायद मेरा फोन अभी हो चुका है ट्रांस्प्लाइन तो यह आप कैसे कर सकते हो तो हेलो दोस्तो कैसे हो आप लोग आप का में यूटूब चानल पर स्वागा थे दोस दोस्तो आज का वीडियो बीना skip कड़ करके देखिते रहो क्योंकि आज की वीडियो पे आप आपलोगो से विताऊंगा कि आप कैसे अपने अपने smartphone को ट्रान्स्पलाइट कर सकते हों मतलब आप अपने को अपने दोस्त को बीट और लोगों से भी प्रेंक कर सकते हो तो इंड्न थेक लीज़ेगा और वीडियो पसंद आए तो लायक कर सकते हो और अगर आपके मन में कोई भी सुचयाव हो तो नीचे कि मन करें बोलान को मैं दोस्तो जैसी कि आप लोग देख सकते हो मैं अपना मुबाइल स्क्रीन पर आज रूका हूँ मैं जो प्रोसेस बताओंगा सब अपने मोबाइल चीन पर बताओंगा तो वीडियो को ध्यान से देख रहा है ना और जो प्रोसेस बताओंगा आपको पहले चो काम करना पड़ेगा वह अपने प्लेश्टोर एपको ओपेंड कर दीजिए उपन करने के बाद या पर सर्च किजिए ट्रांसपरेंट मोड दोस्तों आप देख सकतों या पर नीचे सो भी हो रहा है तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूं क्लिक करने के बाद आपको या पर जो पहला एप्लिकेशन देखने को मिलता है उस पर क्लिक कर दीजिए क्लिक करने के बाद इस एप्लिकेशन को आप डाउनलोड कर दीजिए सेफ वान पॉइंट टू एमबी का एप है ये तो इसको डाउनलोड कर तो आपके सामने ऐसा एक इंटरवेश आएगा तो या पर एक warning है डूनोट यूज वाइल ड्राइविंग तो इसको मैं कर देताओ गो तो गोपे क्लिक करने के बाद या पर आपको एलो करना परेगा तो मैं इसको कर देताओ एलो इसके बाद आपके सिटिंग में एक यहापर परमिसान मांगड़ा है एलो डिस्प्ले ओबर अधर एप्स तो इसको मैं एलो कर देता हूं एलो करने के बाद आप बैक कर देना तो देख सेक्टों आपका फोन हो चुका है टांस प्लैंड दोस्तों ऐसे करके आप भी अपने फोन को इसली क तो देख सकतो एकदम सिंपल प्रोसेस है कोई मुश्किल प्रोसेस या पर नहीं है तो दुस्तों आई होप कि आप समझ गए होंगे कि कैसे अपने फोन को ट्रांस प्लैंड करना पड़ता है तो आज का वीडियो इतना ही रहने देते मिलते किसी नेक्स्ट इंट्रेस्टिं वीडियो में अब तक के लिए बाई बाई